एकदम बिल्कुल आग पर जैसा लिट्टी पकता है ना, वैसे ही आज हम लिट्टी घर पर बनाएंगे। तो लिट्टी बनाने के लिए सत्तू तैयार कर लेते हैं। तो सत्तू के लिए हम दो कप सत्तू लिए हैं चना का, और इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ता, लहसुन और हरी मिर्च, अदरक को कूट लेंगे या फिर ग्रेट कर लेंगे। सब कुछ डाल देंगे। हम अपने स्वाद के अनुसार इसमें मिर्च डालेंगे। अचार का मसाला डालेंगे ढेर सारा, जो लाल मिर्च का अचार होता है ना, भरुआ भरवा मिर्च का, वही वाला ऐड करेंगे। थोड़ी सी प्याज बारीक कटी हुई, सरसों तेल डालेंगे एक चम्मच, क्योंकि मसाला में ना, अचार के मसाले में तेल है ऑलरेडी और नमक भी, तो नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, थोड़ा कम ही। सबको बढ़िया से मिलाएंगे और आधा नींबू निचोड़ देंगे, क्योंकि थोड़ा सा खट्टा रहता है ना तो और भी मज़ेदार लगता है। तो थोड़ा ज़्यादा खट्टा के लिए नींबू डालेंगे। यदि अचार के मसाला में खट्टापन कम है तो ऊपर से नींबू का रस ज़रूर डालें। थोड़ी सी पानी डालकर मिला लेंगे। आटा नॉर्मल जैसे गूँथते हैं वैसे ही गूँथ लेंगे और इसका एक लोई बना लेंगे गोल लड्डू के जैसा। फिर इसको एक कटोरी जैसा बना लेंगे और उसके बीच में हम थोड़ा सा सत्तू डालकर भर लेंगे। तो हम थोड़ा सत्तू नहीं डालेंगे, पूरा भर भर के सत्तू डालेंगे, क्योंकि आग पर का लिट्टी ना सत्तू भरा हुआ हो तो और भी खाने में मज़ा आ जाता है। तो पूरा भर भर के सत्तू भर लेंगे और हमारा जो लिट्टी है वो बन के तैयार है। अभी आप देख सकते हैं पूरी तरह से शेप में ना गोल ही रखेंगे, बिल्कुल भी चिपटा नहीं करेंगे। परफेक्ट आग जैसा लिट्टी का स्वाद चाहिए तो इसके लिए बाटी मेकर एकदम परफेक्ट है। पहले से हम बाटी मेकर को गर्म होने के लिए 10 मिनट से रख दिए थे। अब ये पूरी तरह से गर्म है, हाई फ्लेम है और इसके ऊपर से एक एक करके लिट्टी को सजा देंगे। यदि आपको बाटी मेकर लेनी हो तो आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं या फिर आप लोकल मार्केट में बर्तन के दुकान पर इससे ढूंढ सकते हैं, मिल जाएगा। और यदि लोकल मार्केट में नहीं मिला तो आपको ऑनलाइन ज़रूर मिल जाएगा। तो इस तरह से हम लिट्टी को सजा के फिर से कवर कर देंगे कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही। छः से सात मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे और यदि नीचे का परत अच्छे से पक गया हो तो हम पलट देंगे। अब ये देख सकते हैं कि ये जलना शुरू हो गया है तो हम इसे पलट देंगे और फिर से इसको ढक देंगे। फिर से पाँच मिनट चार मिनट बाद इसको चेक करेंगे और इस स्टेज पे हम मीडियम फ्लेम कर देंगे। इसको पाँच से छः मिनट बाद अभी आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना अच्छा आ गया है और इसे ना हम चेक करेंगे और ये फूलना शुरू हो गया है। तो जिस साइड से ये अच्छे से नहीं पका है हम फिर से पलट देंगे और ऊपर का साइड नीचे का साइड ऊपर कर देंगे, ऊपर का साइड नीचे, और ये फटना भी शुरू हो गया। मतलब ये फूल फूल कर फटेगा, अंदर से सॉफ्ट बनेगा और ऊपर से ना एकदम आग वाला स्वाद आएगा।
तो इसमें से कुछ लिट्टी अभी अच्छे तरह से फूल कर पक गए हैं तो हम निकाल लेंगे। और ठंडा का मौसम है ना तो घी जम जाता है, इसलिए हमने इसी पर कटोरी में थोड़ा सा घी भी रख दिए हैं इसको डिप करने के लिए। तो चलिए अब हम इसमें से कुछ लिट्टी निकाल लेते हैं जो अच्छे से फूल गया है और उसको घी में डिप करके सर्व करते हैं। लिट्टी और चोखा बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है, वर्ल्ड बेस्ट बोला जाता है लिट्टी चोखा। चोखा हमने बनाया है, इस चोखे की रेसिपी की लिंक हम आपको ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो चेकआउट ज़रूर करिएगा। चलिए हम सर्व करते हैं लिट्टी और मटन लिट्टी चोखा। मिलते हैं फिर से नए video में, तब तक के लिए bye bye, thanks for full watch.